अलो, दोस्तो आज हम जा रहे हैं पुशकर में प्रह्मा जी का एक मात्र मंदर है पुशकर जाने के लिए आप यहाँ पर ट्रेन से भी आ सकते हैं और बाई रोड भी आ सकते हैं ट्रेन से आने के लिए आपको अजमिय रिष्टिशन उतरन पड़ेगा अजमेर इस्टेशन से उतर कर आप लेटर नमबर एक पर आओगे तब वहाँ से टेमपू मिल जाएगा आपको बस स्टेंड के लिए बस स्टेंड आने के बाद में पुसकर के लिए काफी बस आती है आधे गुंटे के लगेगी इससे आप पुसकर आ सकते हो बाई रोड भी आ सकते हो यहां पर बाई रोड जैपूर से भी आ सकते हो दोन तरफ से कनेक्टिटी काफी अच्छी है बागी आप अगर बाई एयर आना चाहो तो आपको यह नियर इसके यहां पर किशनगड एयरपोर्ट है किशनगड एयरपोर्ट उतर कर आप यहां पर बीच में ये गाटी क्रोस करनी पड़ेगी उसके बाद ही पुश कर आता है ये गाटी का काफी अच्छा मन्होख द्रश्च लगता है इसमें आप बरसातों को टाइम में आओगे तो गाटी काफी ग्रीन ग्रीन रहती है जिससे इसका व्यू काफी अच्छा लगता है और इस पुशकर सहर है जिसको तीरत राज के नाम से भी जाना जाता है और वहां पर ब्रह्मा जी का मंदर है लगवाग यहां पर आते हैं और इसके दर्सन करते हैं और कुछ लोग यहां पर अस्ति बिसर्जन का काम भी करते हैं हिंदू धर्म के अंदर इसकी काफी ज्यादा मानत कि यह अभी हम पुश कर के अंदर एंटर हो चुक हैं यह दर से सौट रस्ता जा रहा है दूसरी तरफ से भी जा सकते हैं वह सीधा मंदर की तरफ जाएगा वहाँ पार्गिंग की भी सुबिधा है यह दर से एंटरी करने पर एक गुरुद्वारा पड़ता है इसमें आप माथा टेक के आगे अंदर की तरफ जा सकते हैं अभी हम से होके पुषकर लेक की तरफ जा रहे हैं मंदर में जाने से पहले आपको पुषकर लेक में इसनान करना पड़ेगा उसके बाद ही आप मंदर में जाके दर सुन कीजिए पुषकर लेक मेंद फछेड़ हैं घ टरफ दर म gehen की पुषकर ले looks my जापको जापकित पलफ है यह तरफ पुषकर लेक यह दोस्तो पुशकरजील यह पुशकरजील का व्यू पुशकरजील में बामन गाट है यह जो बनारस के बाद है सबसे ज़्यादा है यह इसका चारो तरफ का व्यू है आप वीडियो में देख सकते हुआ हर तरफ यहां पर गाट ही गाट वने हुआ है लवाग यहां पर अस्तियां बिसरजन भी करते हैं और इसमें इसनान करते हैं इसका एंदू दर्म में काफी मेहत्रमान गया है काफी लोग यहां पर रस्ति बिसरजन के लिए कर आते हैं और यहां पर पूजा भी करते हैं यह जील के चारदर्फ अरावली की पहाड़िया हैं इसका व्यू और अच्छा लगता है यहां पर पुशकर शरोबर में इसनान करने के बाद आप ब्रह्मा जी के मंदर जाईए और वहां के दर्सन कीजिए उसके बाद में आप यहां के मार्केट का अदलब तटा सकते हैं यह मार्केट का व्यू आप वीडियो के दुवारा देख सकते हैं यह मार्केट कि अमार्केट सकते हैं कर दो कर दो अब हम आगे हैं ब्रह्मा जी के मंदर में अंदर फोन अलाउट नहीं है इसमें आप जाके दर्संद कर सकते हैं दर्संद करके आने के बाद में आप यहाँ पर लोकल मार्केट में कुछ खरी सकते हैं इसके बाद में हमें एक यहाँ पर रावन अत्ता बजाने वाले मिले जुनोंने काफी अच्छा सौंग सुनाया गदर मूवी का जिसका वीडियो आप देख सकते हैं जिसका वीडियो आप यहाँ पर अब हम ट्राइ करने वाले हैं पुष्कर के प्रसिद्ध मालकुय यह देशी घी से बने हुए मालकुय है यह 40 रुपे की एक प्लेट है हमने दो प्लेट लिया है इसको का सकते हैं आप है इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है यहां के फेमस है काफी देखने में भी काफी अच्छे लग रहे हैं इनका टेस्ट अब हम ट्राइ करता हैं काने पर अच्छा बाच्छा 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 टेस्ट आता है अभी हम ट्राइ करने वाले हैं पुषकर का फेमस फलाफल जो की यहां पर मार्केट में है वो लाफा वाले के नाम से काफी famous है आप यहाँ पर आओ तो आपको यह जरूर ट्राइ करना चाहिए हमने भी ट्राइ किया हमें भी काफी अच्छा लगा टेस्ट में और आप पहली वार ट्राइ कर रहे हो तो आप इसको तंदूरी फलाफल रोल बित मिक्स वेज रोश्टेड पनीर चीज के साथ ट्रा है फर्स्ट वार ट्राइ करोगे तो यह भी आपको काफी अच्छा लगएगा हमने भी यही ट्राइ किया था और इसका चार्ज बन 50 रुपीज है यह इसकी रेसीपी वीडियो में देख सकते हैं इसको बना कैसे रहे हैं क्या का चीज इसमें डालते हैं अभी बनाने के है यह यह नाई झाल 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 तो यह थी दोस्तो हमारी पुस्का ट्रिप मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई जगे के साथ में नए एक्स्पिरियंस के साथ में झाल